हेलो गाइज स्वागत आपका अपने यूटूब चैनल ओफिस बिद एक्सपर्ट में आज हम इसमें सीखेंगे स्मॉल लेटर को कैपिटल लेटर में कैसे चेंज करते हैं सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक नेम की लिस्ट ले ली है जिसमें मुझे अपर लेटर में चेंज करना है इसमॉल लेटर में नेम लिखे हुए तो मैं यहाँ से फॉर्मूला लगाऊंगे इक्वल अपर का इक्वल अपर टाइप करना है उसके बाद हमें इसमें स्लेक्ट करना है नेम बाला कॉलम name कौन से column में हमारे A4 A4 select करना है bracket close करना है enter करना है उसके बाद मुझे इसमें भी upper का formula लगाना है A5 लेना है bracket close करना है और enter करना है यहाँ पर तो इस तरह से हम पूरा निकाल लेंगे name जितने भी मेरे पास 16 name ले रखी है यहाँ पर तो 16 तक हम यहाँ से drag कर देंगे डवल क्लिक करके आप control DB कर सकते है select करना है copy करना है अगर इदर हम paste करते हैं तो इस बारे column को मुझे delete करना है अगर हम delete करते हैं तो हमारा साथ में यह भी column का delete हो जाता है अब यह वाला delete ना हो इसके लिए हमें क्या करना होगा सबसे पहले हमें इस बारे column को copy करना होगा जो भी name है इदर आखके हमें paste special में जाना है paste special में हमें click करना है value and number formatting पर तो हम value and number formatting पर click करेंगे अब हम इसको delete भी कर देते हैं तो इस पर कोई फरक नहीं पड़ेगा इसके लिए हमें